हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं Anuradha, a health care professional, और आप देख रहे हैं Anuradha Care चैनल। जब आप प्रेग्नेंट हो जाते हैं यानी कि आप सक्सेसफुली कंसीव कर लेते हैं तो आपके पेट में बहुत सारे बदलाव होते हैं क्योंकि आपका बच्चा आपके यूटेरस में इम्प्लांट हो रहा होता है। सो इस समय आपको बहुत सारे बदलाव आपके पेट में महसूस होता है क्योंकि सारे जो प्रोसेस होता है वो आपके यूटेरस यानी कि पेट में ही होता है। सो आप अपने पेट को टच करके कैसे पता कर सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो गई है या फिर आप कंसीव कर चुके हैं। देखिए फ्रेंड्स, जब आपका ओवुलेशन हो जाता है तो आपका जो ओवरी से एक अंडा आकर आपके फैलोपियन ट्यूब में रुकता है, वहाँ पर स्पर्म मिलता है, वो फर्टिलाइजेशन होता है और वहीं फैलोपियन ट्यूब में ही वो जो फर्टिलाइज्ड एम्ब्रियो है वो धीरे धीरे बड़ा होना शुरू होता है। जब वो सफिशिएंटली बड़ा हो जाता है तो वो जो फैलोपियन ट्यूब है उसको ऐसे ऐसे एक एक मूवमेंट में धकेलता है यूटेरस की तरफ। फिर वो जो एम्ब्रियो है यानी कि जो बच्चा है वो आकर यूटेरस की दीवार में आकर चिपकता है, वहाँ पर आपको ये खुरेदता है। सो ये जो प्रोसेस होता है यानी कि जो फैलोपियन ट्यूब में होता है फिर फैलोपियन ट्यूब से आकर यूटेरस की दीवार में चिपकता है, जितने सारे मूवमेंट होता है इस समय आपको थोड़ा बहुत क्रैम्पिंग महसूस हो सकता है, जिसको कि हम इम्प्लांटेशन क्रैम्पिंग बोलते हैं। ये आपको एक साइड में भी हो सकता है या फिर बिल्कुल भी नाभि के नीचे भी एक थोड़ा थोड़ा क्रैम्पिंग महसूस हो सकता है। ये जो पेन है बहुत माइल्ड होता है, लेकिन बहुत सारे महिलाएं इसे महसूस भी करते हैं। इस, इसके अलावा जब आपका pregnancy रुक जाता है तो आपके शरीर में एक हार्मोन डेवलप होना शुरू होता है जिसको कि हम pregnancy हार्मोन बोलते हैं, जिसको कि हम प्रोजेस्टेरोन बोलते हैं। सो इसका मात्रा अचानक से बढ़ जाता है और बढ़ने लगता है क्योंकि उसको बेबी को सपोर्ट करना होता है। सो इसीलिए इस प्रोजेस्टेरोन हार्मोन के चलते आपके शरीर में या आपके पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनना शुरू होता है। तो इसीलिए बहुत सारा गैस आपके पेट में बनने के कारण आपको बहुत ज़्यादा ब्लोटिंग यानी कि पेट फूला हुआ लगेगा और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन के चलकर आपका डाइजेशन भी बहुत धीमा हो जाएगा। सो बहुत सारे महिलाओं को कॉन्स्टिपेशन भी होता है early pregnancy में, यानी कि जब उनका पीरियड मिस भी नहीं होता है, वो pregnancy कंफर्म भी नहीं किए होते हैं, पीरियड अभी आने को बाकी होता है, फिर भी उस समय उनको बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेटेड वो फील करते हैं क्योंकि प्रोजेस्टेरोन हार्मोन के चलते आपका डाइजेशन प्रोसेस बिल्कुल भी कम हो जाता है। आपको थोड़ा सा भी खाने से आपका पेट भारी भारी लगेगा, पेट को टच करने से भी आपको थोड़ा हार्ड फील होगा। इसके अलावा आपके पेट के निचले हिस्से में ऐसा लगेगा कि जैसे मसल पेन हो रहा है या फिर कुछ लिगामेंट स्ट्रेच हो रहे हैं या फिर मसल स्ट्रेच हो रहे हैं या फिर थोड़ा थोड़ा पुलिंग हो रहा है या फिर ट्विंगलिंग जैसा एक्शन और फिर जिसको कि हम एब्डोमिनल ट्विंगलिंग बोलते हैं, वो भी आपको महसूस हो सकता है। बहुत सारे महिलाओं जब कंसीव कर लेते हैं उनको पीरियड जैसा पेन भी होता है, यानी कि पीरियड आने के दो दिन पहले या तीन दिन पहले जब जैसा पेन होता है उस टाइप का पेन बहुत सारे महिला फील करते हैं। इसीलिए ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है कि ये pregnancy है या फिर पीरियड है। लेकिन पीरियड का जो पेन है वो पीरियड का ड्यू डेट का दो तीन दिन पहले होता है। लेकिन अगर आप कंसीव कर लेते हैं तो ये जो पीरियड वाला पेन आपको आपका ड्यू डेट का लगभग पाँच छः दिन पहले या फिर सात दिन पहले हो सकता है। इसके अलावा आपको जो लेग में, जांघों में और आपका एब्डोमेन एरिया में भी थोड़ा बहुत पेन हो सकता है, स्ट्रेचिंग का पेन, पुलिंग का पेन या फिर ट्विंगल जैसा पेन, और साथ ही साथ आपको बैक पेन भी हो सकता है, क्योंकि इस समय आपका यूटेरस धीरे धीरे फैलता है, वो अपना जगह बनाता है, इसीलिए जितने भी ऑर्गन होते हैं उसके साइड उसको वो डिस्प्लेस करता है। इसलिए ये जो डिस्प्लेसमेंट होता है सारे ऑर्गन्स का, तो इसके वजह से आपको बैक पेन भी हो सकता है। जो सारे पेन्स है आप जब कंसीव कर लेते हैं, जब आपका पीरियड मिस भी नहीं होता है तब वो आपको महसूस हो सकता है। बहुत सारे महिलाएं ये सब साइन एंड सिम्टम्स में भी बता सकते हैं कि वो प्रेग्नेंट हो गई हैं। और इसके अलावा आपको और जो साइन एंड सिम्टम नज़र आ सकते हैं वो है आप बहुत ज़्यादा थक जाएंगे, आपको फैटिग होने लगेगा, ब्रेस्ट में टेंडरनेस आएगा, बार बार यूरिन लगेगा आपको, और आपको मूड स्विंग हो सकता है, भूख कम लग सकता है या फिर बहुत ज़्यादा हो सकता है। सो ये जितने भी सारे पेन है इसे आप कैसे डील करेंगे, चलिए मैं आपको बता देती हूँ। इस समय आपको थोड़ा बहुत माइल्ड एक्सरसाइज जैसे कि वॉकिंग करना चाहिए, साथ ही साथ आप जो खाना ले रहे हैं वो फ्रिक्वेंटली थोड़े थोड़े अमाउंट में लीजिए, एक साथ हैवी मील ना लीजिए, बहुत सारे अमाउंट में पानी पिए और फाइबर रिच फूड वो सब खाइए। फाइबर रिच फूड खाने से आपको कॉन्स्टिपेशन से थोड़ा हेल्प मिलेगा और साथ ही साथ रेस्ट भी कीजिए। सो मैं उम्मीद करती हूँ कि ये video आपको ज़रूर मदद करेगा। जब आप pregnancy कंसीव कर लेते हैं तो आपके पेट में क्या-क्या बदलाव होते हैं और इस बदलाव से आप कैसे पहचान सकेंगे कि आप कंसीव की है या फिर नहीं। सो, और एक नए इन्फॉर्मेटिव video के साथ फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए stay healthy and stay happy. अगर ये video आपको दिल से अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा।